देखें क्रामी न्यूस यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं उत्तर प्रदेश में भी जैसे बलादकारों का सिलसिला चल पड़ा है कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश के एता में एक आट साल की बच्ची के साथ रेप के बाद उसकी हत्या कर दी गई थी वहीं आज भी यूपी के अलीगंज शेत्र में एक और नौ साल की बच्ची के साथ बलादकार कर उसकी हत्या कर दी गई है जानकारी के मुताबिक 9 साल की बच्ची अपने ही घर के एक तिलक समहरों में शामिल होने गई थी वही उसके साथ इतना बड़ा हाथसा हुआ बच्ची थाना लीगंज शेत्र के गाउं के इल्टा में अपने परिवार के साथ एक तिलक समहरों में शामिल होने आई थी और रात करीब दस बजे गाउं के ही एक शक्स पिंटू और उसके दोस्तों ने बालिका से पीने के लिए पानी मंगाया जिसके बाद आरोपी बालिका को दुकान से चीज दिलाने के बहाने गाउं के बाहर बनी नरसरी में ले गए और उसी नरसरी में बच्ची के साथ दरिंदगी कर उसकी हत्या कर दी जब परिजनों ने तलाश की तो देखा कि बच्ची का शब नरसरी में पढ़ा है बच्ची के हालद एक परिजन दंग रह गए और घटना की जानकारी पुलिस को दी फिलहाल पुलिस ने बच्ची के शब को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है और आरूपी के तलाश कर रही है